गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपका अपना यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं पिछले कल की the Hindu editorial vocabulary के रिवीजन की। पहला हमारा वर्ड था स्टिंट। स्टिंट का मतलब होता है किसी भी व्यक्ति कोई कहीं पे कार्य करता है तो उसका का क्या कार्यकाल रहा है, कार्य की अवधि क्या रही है। जैसे प्रधानमंत्री पाँच सालों के लिए होते हैं या कोई कहीं पे जॉब करता है नाइन टू फाइव, तो कार्यकाल क्या रहा है किसी का, उसे दिखाने के लिए इस वर्ड का यूज़ किया जाएगा स्टिंट का। अगला शब्द है कॉलोनियल। कॉलोनियल का मतलब होता है एक मोर पावरफुल कंट्री है, ज़्यादा प्रभावशाली कंट्री है, तो उसका उस कंट्री का किसी दूसरे देश पर नियंत्रण, कि वो दूसरी कंट्री उसको चला रही हो, उस कंटेक्स्ट में ये वर्ड यूज होता है कॉलोनियल। अगला हमारा शब्द है प्रोमिनेंट। प्रोमिनेंट का मतलब होता है ऐसा कोई व्यक्ति या ऐसी कोई बात जो कि बेहद महत्वपूर्ण हो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस जो रखे व्यक्ति, प्रमुख, उसे बोला जाता है प्रोमिनेंट। अगला शब्द है इन्विगोरेटिंग। इन्विगोरेटिंग का मतलब होता है एकदम से एनर्जी से भरे हुए रहना, उत्साह से भरे हुए रहना, उसे बोला जाता है इन्विगोरेटिंग। अगला शब्द है एनलिस्ट। एनलिस्ट का मतलब होता है किसी से हेल्प मिलना, किसी से सपोर्ट मिलना, या फिर मैंने आपको बताया था भर्ती होना किसी भी, जैसे आर्मी में भर्ती होती है या कहीं भी रिक्रूट किया जाता है, रिक्रूटमेंट किया जाता है या सम्मिलित किया जाना, शामिल किया जाना, उसे बोला जाता है एनलिस्ट। अगला हमारा शब्द है इलेटेड। इलेटेड का मतलब होता है बहुत अधिक खुशी होना, बहुत अधिक अत्यधिक प्रसन्नता होना, उसे बोला जाता है एलेटेड। अगला हमारा शब्द है लीवे। लीवे का मतलब होता है अपने हिसाब से हम ज़रूरतों को अमेंड कर सकते हैं। जैसे हमने कोई प्लानिंग की है और हम अपने आवश्यकता अनुसार उस प्लानिंग में चेंजेस कर सकें, उसकी फ्रीडम होना, उसे बोला जाता है लीवे। अगला शब्द है पैल्पेबल। पैल्पेबल का मतलब होता है जो साफ तौर पे चीज़ देखी जा सके, सुस्पष्ट तौर पर, साफ तौर पर, क्लियरली, उसे बोला जाता है पैल्पेबल। अगला शब्द है ट्रिवियल। ट्रिवियल का मतलब होता है जो ऐसी बात, जो ऐसी कोई बात या ऐसी कोई चीज़ जो बिल्कुल तुच्छ हो, बिल्कुल भी इंपॉर्टेंस ना रखती हो, तुच्छ, न गण्य, ना के बराबर, उसे बोला जाएगा ट्रिवियल, नॉट इम्पॉर्टेंट. अगला शब्द है अब्सर्ड। अब्सर्ड का मतलब होता है मूर्खता भरी बात करना, बेतुकी बात करना, ऐसी बात करना, ऐसी कोई चीज़ जिसका कोई मतलब ना हो, उसे बोला जाता है अब्सर्ड। अगला शब्द है इनऑक्यूअस। इनऑक्यूअस का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ जो हमारे लिए हार्मलेस हो, मतलब हानि ना पहुंचाए, ऐसी चीज़ को बोला जाता है इनॉक्यूअस, जो हमारे लिए बिल्कुल हा-, ला-, मतलब हानिकारक ना हो, उसे बोला जाता है इनॉक्यूअस। अगला शब्द है क्वॉश। क्वॉश का मतलब होता है तहस नहस कर देना, बर्बाद कर देना, नष्ट कर देना। एक तो उसे क्वॉश बोला जाता है, और क्वॉश बोला जाता है किसी भी तरह का नियम या कानून है तो उसको रद्द करना, कैंसिल करना, उसे भी बोला जाएगा क्वॉश। अगला शब्द है वर्चू। वर्चू का मतलब होता है good qualities, good manners, ethics, अच्छी क्वालिटीज जो होती है, सदाचार, शिष्टाचार, ऐसे गुणों को बोला जाता है वर्चू। अगला शब्द है स्टाइफल। स्टाइफल का मतलब होता है किसी भी चीज़ को शांत करना, नियंत्रित करना, किसी चीज़ को सप्रेस करना, उसे बोला गया है स्टाइफल। या फिर हम बोल सकते हैं गला घोटना या गला घुटना किसी का, उस कंटेक्स्ट में भी इस वर्ड का यूज होता है स्टाइफल का। अगला शब्द है ट्रांसग्रेशन। ट्रांसग्रेशन का मतलब होता है उल्लंघन करना नियमों या कानूनों का, या फिर किसी की ज़मीन हड़प लेना, उसे बोला गया है ट्रांसग्रेशन। अगला शब्द है विशिएट। विशिएट का मतलब होता है किसी को दुर्बल बना देना, कमज़ोर बना देना, वीक कर देना किसी को, उसे बोला गया है विशिएट। या फिर किसी चीज़ को दूषित कर देना, उसे भी बोला जाता है विशिएट। एचलॉन का मतलब होता है किसी ऑर्गेनाइजेशन में विभिन्न विभाग हैं, उन विभागों में किसी का क्या रैंक है, क्या पद है, या या ऑर्गेनाइजेशन में विभिन्न जो विभाग होते हैं उनको दिखाने के लिए एचलॉन वर्ड का यूज़ किया जाएगा, विभागों या रैंक को दिखाने के लिए, उसके लिए किया जाता है इस वर्ड का यूज़ एचलॉन का। तो ये लास्ट वर्ड था रिवीजन की, लास्ट स्लाइड थी ये रिवीजन की। इसे इस वीडियो को आप डेली बेसिस पे देखा कीजिए और दो तीन मिनट का ही ये और वीडियो होता है, तो इससे आपका रिवाइज हो जाया करेगा पिछले कल का जो भी हमने वोकैब किया है। Thank you, thanks for watching.